राजिस्थान के जिला जुंचनु के गाम चवरा चोफुल्या में किसानों मजदूरों एवं व्यपारियों द्वारा समस्याओं का समाधान कराने के लिए आम सभा की गई जैसे नेवरी से गुड़ावाया चोफुल्या की निर्मान धीन सडक को ठेकेदार के मनमाने तरीके से रोक रखा है जिसे आम रागीन तथा आसपास के लोग दुकानदार प्रदूशन वगंदे कीचड से भयंकर परेशान है उन्होंने मांग की सडक का निर्मान चालू करवाने तथा किसानों का संपूरन करजा माफ करवाने की स्वामी नाथन आयो की रिपोर्ट लागू करवाने और अवारा पश्वों की प्रशासन द्वारा स्थाई वठोस विवस्ता करवाने वद मंदिर माफी की जमीन पर किस किसानों की खातेदारी हग करवाने के लिए पशु ओश धाले चम्वरा में खुलवाने के लिए मांग की। पहले सरकार के साथ समझाता हुआ था कि सीटी लाइन से जोड़ दिया जाएगा लेकिन नेवरी रोड की जो भी दुकाने आज कम से कम डेट सो दुकानों को फिर भी सीटी लाइन से नहीं जोड़ा गया है। जिला जोंजनों तैसिर उद्यप्रवाटी अंतरगती चावरा चौरा उपर किसानों दवारा अभी बिन समस्याओं को लेकर कठनेयां को लेकर आज यहां मेटिंग की गई है। यहां किसान सभा के द्वारा जो चावरा चोप फिला पर जो समस्याएं हैं। इन समस्याओं में पहली महत्वपुन समस्याओं हो है आवारा पशू। आवारा पशू सरकार की जो है नियतियों के कार आज किसान को बरबाद कर रहे हैं। आवारा पशूं के लिए किसान इसलिए परेशान हो रहे हैं कि उन्होंने इस पर व्यापार पे बेचने पर प्रतिमन लगाया है वो अटे और यहटने पर ही जो है किसान और यह पसू धन जो है बस सकता है। चवरा चोपिला की जो सडक वो आज करीब जो है आठ मैने से पूरी तरह उखड़ी हुई है पानी भरा रहता है जो प्रेसान रहते हैं इसलिए उसको ठीक करने के लिए यह धर्णा और यह सभावारी है। पिसरा है यहाँ चवरा में GSS बने आज करीब जो है 4-5-6 साल हो गए और चवरा कोपिला पूरी तरह से सीटी लाइन से नहीं जुड़ा है यह इसका ध्रक रमचारियों की अधिकारियों की मोनोपोली है इसलिए हम चार्पिला की बहुत पूरा सीटी लाइन से लिए इन त बेल आइकोन को दबाए